नमस्कार दोस्तों, मैं एडवोकेट पूनम कोल आप सबका स्वागत करती हूँ Kanoon Ki Jaankari में। तो फ्रेंड्स, आज मैं कुछ क्वेश्चंस लेकर आती आई हूँ जो आमतौर पर जो हस्बैंड और वाइफ है वो पूछते रहते हैं। तो क्या है ये सवाल, आइए मैं आपको भी बता देती हूँ। पहला सवाल है right of a wife in the property of her husband, कि जो पत्नी है उसका राइट अपने जो उसके हस्बैंड है उसके हस्बैंड की property में अपनी पत्नी का क्या राइट है। क्या अप, क्या कोई भी पत्नी अपने पति से उसकी property में share मांग सकती है? पहला सवाल ये है। और दूसरा क्वेश्चन जो मैंने यहाँ पर लिया हुआ है वो है right of daughter in law in the property of father father in law और मदर इन लॉ। तो इसका मतलब ये है कि जो बहू होती है क्या उसको कोई राइट है अपने फादर इन लॉ या मदर इन लॉ की property पर? क्या वो फादर इन लॉ और मदर इन लॉ की property में से उनसे share मांग सकती है? जो भी उनका शेयर होल्ड property है, जैसे कि जब शादी हो जा हो जाती है और जो एक महिला है वो शेयर होल्ड property में आती है, मैट्रिमोनियल होम आती है, और जब डिस्प्यूट होता है आपस में तो क्या ये जो डॉटर इन लॉ है तो ये क्या जिस मैट्रिमोनियल होम है जिसको हम शेयर होल्ड property भी कहते हैं, क्या ये वहाँ उस शेयर होल्ड property में अपने फादर इन लॉ से या मदर इन लॉ से share मांग सकती है? और तीसरा सवाल जो ये है जो मैंने लिया हुआ है वो है can wife claim right in the husband's property at the time of divorce. जब divorce होता है हस्बैंड और वाइफ के बीच में, जब divorce होता है या divorce जब पिटिशन फाइल होती है कोर्ट में या divorce हो गया होता है, तो इन दोनों सूरतों में क्या वाइफ अपने हस्बैंड से property क्लेम कर सकती है जो कि हस्बैंड की property है? क्या वो हस्बैंड से उसकी property में share मांग सकती है? तो फ्रेंड्स, ये जो भी मैंने क्वेश्चंस बोले हैं आज मैं इन्हीं सवालों का जवाब देने की कोशिश करूंगी, और अगर आप भी इनका जवाब जानना चाहते हो तो मेरे वीडियो के अंत तक बने रहिए और जानिए इन सवालों का जवाब। तो फ्रेंड्स चलिए, जो पहला क्वेश्चन है कि क्या पति जो पत्नी है वो अपने पति की property में क्लेम कर सकती है, उनसे share मांग सकती है अपने पति की property में? तो इसका जवाब है कि जो भी पति की अपनी property होती है, जो वो अपने पैसों से खरीदता है, जो उसके नाम की property होती है, यानी टाइटल पति के नाम का होता है, जो डॉक्यूमेंट्स है उसमें पति का नाम होता है, पति अपने पैसों से कोई भी property खरीदता है तो उसको हम बोलते हैं कि इसकी सेल्फ एक्वायर्ड property है। तो सेल्फ एक्वायर्ड property में पत्नी का कोई भी हक नहीं है, तो पत्नी कोई भी क्लेम नहीं कर सकती है, वो अपने पति से कोई भी property क्लेम नहीं कर सकती है, उसको कोई भी property नहीं मिल सकती है। लेकिन इसमें सिर्फ एक कंडीशन है कि पति का जिंदा होना ज़रूरी है। इसका मतलब है कि जब पत, जब तक पति जिंदा है, जो भी पति की सेल्फ एक्वायर्ड property है उस पर उसकी वाइफ क्लेम नहीं कर सकती है। सिंपल सी बात है। अब इसका दूसरा कंडीशन है कि अगर पति की सेल्फ एक्वायर्ड property है, डॉक्यूमेंट्स में उसका नाम है, वो property उसी के नाम की है, लेकिन इस कंडीशन में जो ये कंडीशन है, सेकेंड कंडीशन है, इसमें जो पति है उसकी डेथ हो चुकी है, तो डेथ के बाद पत्नी अपने पति की जो property है उसमें उसको शेयर मिलता है। As per Hindu succession act section eight जो है उसके तहत उस पत्नी को शेयर मिलता है, जैसे लीगल हेयर्स का मिलता है, जैसे उनके कितना शेयर मिलेगा जो उसके बच्चे हैं और जो आ, उनके जो हस्बैंड है उसकी जो मदर है, मदर और बच्चे और बीवी जो भी लीगल हेयर्स में है उनको इक्वली डिवाइड होगी वो property. यानी डेथ के बाद वाइफ को मिल सकता है शेयर ऑफ the property, लेकिन पूरा शेयर नहीं मिलेगा। एज ए लीगल हेयर उसको मिल सकता है, वो बच्चों में भी डिवाइड होगा, वो मदर में भी डिवाइड होगा, जितने उसके लीगल हेयर है वो सब में डिवाइड होगा और वाइफ में भी डिवाइड होगा। तो ये बात होगी after the death of the husband. तो पहला मैंने बोला हस्बैंड जिंदा है तो पत्नी को कोई शेयर नहीं मिलेगा, और सेकंड मैंने बोला कि अगर हस्बैंड की डेथ होती है और उसके बाद पत्नी को उसका जो शेयर है वो मिलता है। लेकिन इसके बीच में अगर पति ने कोई विल बनाई होगी और वो उसने पत्नी के नाम की नहीं बनाकर किसी और के नाम की बनाई होगी, तो उस टाइम पत्नी को कुछ नहीं मिलता है, वो जिसके नाम की विल है उसी को मिलता है। अब बात करते हैं तीसरा जो इसका केस होगा वो ये है कि अगर पत्नी ने अपने पैसों से कोई property खरीदी है, देखिए इसे समझ लीजिए, पत्नी के पैसों से ही property खरीदी गई है, लेकिन जो property खरीदी गई है वो हस्बैंड ने अपने नाम की खरीदी है। पैसे पत्नी के थे लेकिन property जो खरीदी गई वो हस्बैंड ने वहां टाइटल में नाम अपना दिया हुआ है, तो एज पर डॉक्यूमेंट जो है तो वो माना जाएगा कि वो पति की property है, लेकिन उसमें वो खरीदा था वाइफ ने वो property. तो इस केस में अगर वो ये प्रूव कर सकती है कि ये property उसने अपने पैसों से खरीदी है और उसका सिर्फ हस्बैंड का नाम उस पर है, तो ये एविडेंस अगर वो कोर्ट में दे सकती है, प्रूव कर सकती है, तो वहां पर वो उस property को जो हस्बैंड के नाम की property है और जो पत्नी ने अपने पैसों से खरीदी है वो वहां उसको मिल सकती है।
तो फ्रेंड्स अब नेक्स्ट सिचुएशन है कि जहाँ हस्बैंड और वाइफ इकट्ठे मिलकर कोई property खरीदते हैं, चाहे उसमें वाइफ पैसा दे या चाहे उसमें हस्बैंड पैसा दे या चाहे कोई कम पैसा दे कोई ज़्यादा दे, लेकिन जो property खरीदी गई है उसमें हस्बैंड और वाइफ दोनों का नाम है, तो उस आ, सूरत में जो वो कंडीशन है उसमें जो property है वो दोनों की हाफ ऑफ property होती है, यानी वो इक्वली डिवाइड होती है। अगर इस कंडीशन में कोई भी हस्बैंड अपनी वाइफ से ये कहता है कि नहीं मैं आपको property नहीं दूंगा, ये सिर्फ मेरी property है, तो उस कंडीशन में जो वाइफ है वो कोर्ट जा सकती है और कोर्ट से वहां पर सूट फाइल कर सकती है और अपना जो शेयर है उस property में जो उसका 50% का शेयर है वो ले सकती है। ये डिपेंड है कि जो उन्होंने property मिल के ली है उसमें कितने, कितना किसका कितना शेयर है। अगर वो 50-50 का शेयर है या दोनों का property में नाम है, कुछ शेयर की बात नहीं है, तो इसका मतलब है 50-50 का शेयर है, तो यहाँ पर वो पत्नी को मिल सकता है। तो फ्रेंड्स अब नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं कि जब divorce की बात आती है, जब divorce फाइल करता है, चाहे वो हस्बैंड फाइल करे या चाहे वो वाइफ फाइल करे, तो उस सूरत में क्या वाइफ डिमांड कर सकती है पति से उसका जो property है? तो फ्रेंड्स जैसे मैंने पहले भी कहा कि पत्नी अपने पति से जो उसकी सेल्फ एक्वायर्ड property है वो उसमें क्लेम नहीं कर सकती है, शेयर नहीं मांग सकती है। अब बात यहाँ divorce की है, divorce में भी यही कंडीशन रहेगी, वो क्लेम नहीं कर सकती है, वो ये नहीं कह सकती है कोर्ट में कि मेरे पति के पास इतनी property है और इस property का 50% मुझे दिया जाए या इस property में शेयर मुझे दिया जाए, नहीं। लेकिन वो वहां पर एलमनी मांग सकती है, एक परमानेंट एलमनी मांग सकती है, वो मेंटेनेंस मांग सकती है। क्योंकि देखिए जो वाइफ होती है, कभी-कभी क्या हमारे इंडिया में ऐसा है कि वाइफ जब शादी होती है तो वाइफ घर संभालती है और जो हस्बैंड है वो जॉब करते हैं, ज़्यादातर यही देखा जाता है। अगर वाइफ घर संभालती है तो हस्बैंड जॉब करते हैं। तो जब वाइफ दस साल, पंद्रह साल, दो साल, तीन साल घर संभालती है, उसके बाद उसको हस्बैंड से कोई प्रॉब्लम होती है और divorce तक की बात आ जाती है और वो divorce भी लेना चाहते हैं एक दूसरे से, तो तब वाइफ का एक जेन्युइन सवाल ये होता है कि अगर मैंने, ठीक है मैंने जॉब नहीं किया, मैंने नहीं कमाया, लेकिन मैं भी तो घर में काम करती थी, मैंने भी तो बच्चे पाले हैं, तो उसका क्या, क्या मैंने ये सब फिर वेस्ट हुआ मेरा, सिर्फ वो कमाता है, वो property बनाता गया अपने नाम की और मुझे तो कुछ मिला नहीं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर वो क्लेम कर सकती है एलमनी। वो ये भी कह सकती है, वो जब परमानेंट एलमनी क्लेम कर सकती है तो यहाँ पर वो ये कह सकती है कि उसको रेजिडेंस के लिए, रहने के लिए घर चाहिए, वो घर मांग सकती है, वो एलमनी मांग सकती है, वो मेंटेनेंस मांग सकती है एज पर द केस. जैसा उसका केस है उस केस के हिसाब से जो कोर्ट है वो डिसाइड करेगी कि उसको क्या मिलना चाहिए। लेकिन ये जो सारी property है, चाहे वो घर मांगे, चाहे वो एलमनी मांगे, चाहे वो मेंटेनेंस मांगे, जैसा भी उसका केस है तो वो ऐसे मांग सकती है। लेकिन ऐसे अगर वो मांगेगी कि मुझे अपने पति के आ, के जो property है उसमें आधा हिस्सा चाहिए या वन थर्ड हिस्सा चाहिए, तो वो ऐसे नहीं मिल सकता है। तो लेने के और भी तरीके हैं, पर ये तरीका कि आप डायरेक्ट शेयर मांगोगे वो कोर्ट अलाउ नहीं करेगा। बाकी आप परमानेंट एलमनी मांगो, घर मांगो, मेंटेनेंस मांगो, वो भी डिपेंड है कि जो आ, उसके लिए भी आपको अपने पति का स्टेटस दिखाना होगा। जैसे मैंने बहुत सारे वीडियोस में कहा है, आपको इनकम एफिडेविट दिखाना होगा, अपने हस्बैंड को भी देना होगा, वाइफ को भी देना होगा, और जो कोर्ट डिसाइड करेगी तो उस टाइम कोर्ट का ही जो फैसला होता है वो मानना पड़ता है। लेकिन फ्रेंड्स इसमें भी बहुत सारे जो क्लाइंट्स है वो ये कहते हैं कि नहीं, हमारे हस्ब जो हस्बैंड्स है वहाँ से हम शेयर ले सकते हैं property का। तो उसमें ये है कि जो हस्बैंड होता है, कभी-कभी क्या होता है जब वाइफ परमानेंट एलमनी मांगती है तो उस टाइम हस्बैंड अपनी property में से कुछ property वाइफ को देता है, लेकिन वो होता है आउटसाइड द कोर्ट सेटलमेंट, या तो वो मीडिएशन में सेटल होता है या तो वो पार्टीज के बीच में सेटल होता है कि ठीक है अगर तुम इतना, अगर वाइफ बहुत ज़्यादा मांगती है, हस्बैंड के पास नहीं है, तब हस्बैंड ये कहता है कि मैं थोड़ा सा जो भी मेरा शेयर है property या मेरा कोई घर है वो मैं तुम्हारे नाम कर दूंगा, लेकिन मैं इतने पैसे नहीं दे पाऊंगा। दैट इज समथिंग डिफरेंट, ठीक है, वो उनका आपस का मसला है, वो उनका आपस का सेटलमेंट है जो आउटसाइड कोर्ट होता है या जो मीडिएटर के पास होता है। लेकिन एज पर लॉ वाइफ कभी भी हस्बैंड की property में share नहीं मांग सकती है। वो divorce के टाइम एलमनी भी मांग सकती है और मेंटेनेंस भी मांग सकती है। तो फ्रेंड्स ये भी मुझे ऐसा लगता है कि ये आपका जो क्वेश्चन है ये भी क्लियर हुआ। अब जो मैंने नेक्स्ट क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था? हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन था डॉटर इन लॉ का। जो डॉटर इन लॉ जो जब आ, किसी लड़की की शादी होती है तो वो मैट्रिमो ज़ाहिर सी बात है वो मैट्रिमोनियल होम आती है। मैट्रिमोनियल होम जो होता है कभी कभी हस्बैंड का नहीं होता है, हस्बैंड के नाम का नहीं होता है, वो वो फादर इन लॉ का होता है या मदर इन लॉ का होता है। लेकिन जब लड़की आती है तो वो उस घर में आती है। उस टाइम शादी के टाइम वो थोड़ा ना ये बोलती है कि ये किसका घर है, किसके नाम का है, ये शेयर होल्ड property मुझे मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये सारी बातें शादी के टाइम नहीं होती है। शादी होती है वो ससुराल आती है। अब ये सारी बातें होती है जब प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है। तो अब बात यहाँ आती है कि जब लड़की अपने ससुराल में होती है यानी मैट्रिमोनियल होम में होती है और उसको उस मैट्रिमोनियल होम से निकाला जाता है, तो क्या वो उस मैट्रिमोनियल होम में जो उसके फादर इन लॉ की property होती है उसमें से share मांग सकती है? तो फ्रेंड्स ये भी, इसका भी आंसर बिल्कुल क्लियर है कि वो अपने फादर इन लॉ की property हो या मदर इन लॉ की property हो, वो उसमें कोई भी share डिमांड नहीं कर सकती है, उसको कोई भी share नहीं मिल सकता है। लेकिन उसको रहने का, वो वहाँ रह सकती है। जैसे डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट में आपने देखा होगा कि वहाँ रहने का रेजिडेंशियल कि उसको रहना है, एकोमोडेशन उसको चाहिए, वो रहने का अधिकार उसको है। लेकिन property और property लेना, property का अधिकार और property में रहना, ये दोनों अलग अलग है। उसको property उसके नाम की नहीं होगी, वो property में share नहीं ले लेगी, लेकिन वो उस property में रह सकती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैट्रिमोनियल होम में आप रह सकते हो, लेकिन वो आपकी property नहीं बन सकती है। तो फ्रेंड्स ये उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सारी जो क्वेश्चंस मैंने आज बताए आपको समझ आया होगा कि, कि वाइफ का जो रोल है हस्बैंड की property पर या उसके ससुराल की फादर इन लॉ की property पर या divorce के बाद क्या उसका property पर रोल रहेगा, तो ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ कवर की। अगर और भी आपका कोई क्वेश्चन हो तो आप वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो और मैं उसका जवाब देने की कोशिश करूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पर मुझे इजाज़त दीजिए, कुछ और नया टॉपिक लेकर मैं दोबारा से आ जाऊंगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार। Keep watching my channel, share subscribe ज़रूर कीजिएगा। Thank you.